भारते संस्कृति के नुसर हल्दी का अपयोग महतपूर्ण है फिर चाहे खाना हो या ब्यूटी पैक हल्दी का इस्तिमाल हर जगा होता है सिहत के लिए हल्दी के अंगिनत फायदे होती है ये कीचन में मौझूद उन औस दियों में से है जिनका अपयोग सदियों से अर्वेद में भी होता है सिहत के साथ-साथ हल्दी का अपयोग खुबसुतत तचा पानी के लिए भी किया जाता है खास दोर पर साधी से पहले दुलहन और दुलह को हल्दी लगाए जाती है ताकि इनकी तचा गलो करे इसके अलावा भी हल्दी तचा को कई तरह से फाइदे पहुचाती है तो आई जानते हैं के पाँच बेमिशाल फाइदे के बारे में दुस्तों यह दाग और धबो से छुटकरा दिलाता है हल्दी तचा में जान डालने का काम करती है या एंटिसेप्टिक होती है इसमें मौझूद खास गुन एकने और इंफेक्शन से लड़ते हैं हल्दी खास कर उन लोगों के लिए बहत फाइदेमंद है जिनकी तचा नाजुक होती है हल्दी में मौझूद करक्यूमिन, दाग, हैपर पिग्मेंटेशन और सुरज की यूवी किर्णों से हुए नुकसान को ठीक करती है दूसों या जुर्यों को भी दूर करता है हल्दी उन मुक्त कनों को दबाने का काम करती है जो उम्र बढ़ने के कारण बनते है साथ ही ये तचा में कॉलेजौन और नमीक एस्तर को बनाए रखती है इसके नियमित इस्तमाल से तचा की जुरियां कम हो जाती है दूसों या घाव को भी जल्दी भरता है हल्दी में अक्सिकरन और तराव परक्रिया को कम करने का एक बड़ा गुन होता है ये दोनों गुन आपके शरीर पर किसी भी घाव को तेज गती से ठीक करने में मदद कर सकता है आप बस घाव के उपर थोड़ी हल्दी डाल कर उसे हलके से दबा सकते हैं दोस्तों ये तचा की दिक्तों को भी दूर करता है हल्दी के फैदा उसमें मौझूद प्राकृतिक गटक करक्यूमीन से आता है करक्यूमीन परतिक्षा पर नाली में विस्ष्ट उत्ते जना को दबा देता है सूजन, सिरोयसिस और एकजिमा जैसी तोचा के इंफ्रिक्शन में लाबदायक साबित होता है दोस्तो सोज से पता चला है कि हल्दी में मौझूद एंटि अक्सिडेंट गून सूरज की किर्णों से होने वाले नुक्सान को भी कम करने में कारगर साबित होते है यही वज़ा है कि गर्मी से होने वाले रेसेच और जलन पर हल्दी का पेश्ट लगाने से ठंड़क और रहत महसूस होती है तो दोस्तों यह थे हल्दी के फाइदे जनकारे आपको पसंद आएद वीडियो को ज़्याद ज़्याद सेर करें वीडियो को लाइक करें